नमस्कार मैं हूँ प्रवीन और आप देख रहे हैं इंडिया टेमटी फोर नियूज जैसे जैसे दोजार चोबिस की चुनाम नजदी का रहे हैं राजनीती गलियारों में शोर बढ़ता जा रहा है जहां एक तरफ बीजेपी और इंडिया गठबंदन तक्कर में है तो ऐसी इमाम पार्टियां हैं जिनके नेता कह रहे हैं कि उनकी पार्टी बहुमत लाएगी और उनका जो शीष नेता होगा वही प्रधानमंतिरी बनेगा लेकिन इस बीच देश की जनता क्या सोचती है जानने के लिए हम राजधानी दिल्ली के डिस्टी सेंटर में पहुंचे हैं यहां पर हर तबके के लोग आते हैं हर इंडिस्ट्री से लोग आते हैं यहां बड़ी-बड़ी MNCs हैं कंपनियां हैं और एक मार्केट हब यह है लाप्टॉप की मार्केट मॉबाइल्स की मार्केट यहां हर तरह के लोग पूरी दिल्ली से यहां पहुंचते हैं तो यहां लोगों से जानेंगे कि उनके दिल में क्या है और यहां ऐसा भी नहीं है कि किसी पर्टिकुलर एरिया में हम चले जाएं उनका नेता जो है आमादी पार्टी का है तो आमादी पार्टी की तारीफ उने करनी पड़ेगी ऐसा भी यहां कुछ नहीं है निश्पक्ष जो जंता क कि राय है, वो यहां हम लेंगे. आपका नाम क्या है? योगे श्टोश खानी. चोविस के चुनाव नजदीक आ रहे हैं. किस को प्रधान मंत्री के रूप में देखना चाहते है? क्या लग रहा है आपको? ऐसा है, चोविस के इंदिजार में है, वीवी. मगर यह जो काम चल र कौन पी-म के तौर पर आप 24 किसी देखना चाहते हैं? राहूल गांदी को या प्रधान मंत्री मोदी को किसको देखना चाहते हैं? देखो जी, मैं इसमें बाहरे में तो बात मुश्किल है करना, वैसे तो मोदी जी ही आएंगे. ऐसा क्यों लगता है? काम किया है. क्या क्या वह बाहर गए, नहीं गए, वह चाहते हैं मोदी जी, मोदी जी चाहते है, हमारे साथ सब देशों. आपने कमेंट दिया, और भी लोगों से हम यहां बातशीत करेंगे. यह देखी, बहुत सारी जनता है, पब्लिक है यहां, जो बताएगी कि इस बार दोजा 24 में कौन पता ह किसको और भी लोगों से यहां बात करते हैं, कुछ लोग, नमस्कार भाइसा, 24 के चुना में पी-एम किसको देखना चाहते हैं, सर सर्वे कर रहे हैं, मोदी तो, ऐसा क्यों सर, मोदी जी बढ़िया है, जैसा आपको लगा, जिससे प्रभाद है, जैसा आपको लगा जिससे है, बेरोजगारी बढ़ी है, और दुबार से अब, ऐसा तुसने में जाइए, टाइम के साथ बढ़ती है, इतना ज्यादा नहीं, उससे ही फैड, वो पूरा यकीन है, यस, यस, प्यमोदी, हाजी, कौन बनेगा प्रदावने दिराहू लिया मोदी, अब हमारे श्याव से मोदी को यहना चीए, तो मोदी को लोग ज्यादा प्रफर कर रहे हैं, और यहां हम कोशिश करेंगे कि यूवाओं से भी पूछें, सीनियर सिटिजन से भी पूछें, और हर किसी से पूछें कि क्या चलना है, कि सब्सक्राइब मेरा काम ही नहीं है, काम इसे रिकसा रिकसा बेजीं से वचें के सवाहाद हमार्मार करतेरी हैं, में च् Flek लात कर तो द Kids उन्हाहं संघ्चा निए निघ आस करा सब को नइन की भाद्ही आने की बात दिल्ी की बात मैं दिल्ली की बात कर पूर ईंदुस्तान की बात नहीं कुछ लोग बोलना चाहरे हैं कुछ नहीं भी बोलना चाहरे हैं और जो यहां पर यूवा बर्क पहुचा हुआ है वह हाला कि नहीं बोलना चाहरे हैं कुछ और लोगों से यहां बात करने कोशिश करते हैं और उनसे जानते हैं कि वह क्या चाहते हैं बिया 24 का सर्वे कर रहे हैं पी-ए-m कौन होना चाहिए दो आएगा तो मोधी ही इस तरह से लोग जो है बातशीत कर रहे हैं चोबिस में पीएम कौन हो ची राहूल या मोधी या कोई अन्ने तो लोग बोल रहे हैं योगी को पीएम होना चाहिए यहां कुछ लोगों से सर्वे कर रहे हैं कुछ बोलना चाहेंगे चोबिस चुनाब के बारे में नहीं है अपना एक निश्पक्ष राही दीजेकों पीएम होना चाहिए मोधी योगी य राहूल यह कौन होना चाहिए मोधी होना है म deport u symmetry मोधी मोधी काम लकार भीया क्या काम क मरसा कभाया है अत्व मोधी और मोधी मोधी ने बहुत अच्छा काम किया हमारे लिए जो भी किया बहुत अच्छा तीन दो सत्तर अटा दी दारा और यह का नम आपको बताएं आप जान मंदिर जन्मों से बन रहा है अजारों लोग कट गए मर गए कभी नहीं बना था वो मंदिर बन रहा हम यह अलग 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 लोग हैं अपनी अपनी राए दे रहे हैं और और भी लोग उसे पूछेंगे सर सर चोविस के चुनाव आ रहे हैं कौन पीम होना चाहिए राहूल यह रंदर मोधी काई काम है बस क्या काम आपको पसंद आए हैं सब कुछ अब और कुछ ने चले हाला कि राधतर लोग यही कह रहे हैं कि वो बोलना नहीं चाहते हैं कुछ भी रीजन हो सकता है हम उस सब्सक्राइब के तौर पर देखना चाहते हैं करें